Welcome back to the my channel. जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि पिछला वीडियो में मैंने अपडेट दिया था कि मतलब अभी तक BCCLE का फॉर्म नहीं आया है और आने के मैंने पॉसिबिलिटी डेट भी बताया था, वो आप लोगों को बताया था कि नेक्स्ट मंथ आ भी जाएगा, ठीक है। तो अभी जो है हम लोग यहाँ पे जितना भी हमसे हो सकता है मैं सारे चीज़ों को कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ BCCLE के लिए। तो जैसे कि आपको ये भी पता होगा कि मैं Friction का टॉपिक आप लोग का ले रहा था, तो Friction का टॉपिक का मैंने दो वीडियो पहले से बना रखा है, तीसरा वीडियो भी मैंने शेड्यूल कर दिया है, तो वो आज आपको मिल जाएंगे कुछ ही देर में, ठीक है। और जो है आज हम लोग फोर्थ लेक्चर करेंगे, तो चलिए अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अपने अभी तक आपने नहीं देखा होगा मेरा Friction का वीडियो, तो प्लीज़ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के वहाँ देख लेना। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि अगर पीडीएफ चाहिए आपको किसी भी नोट्स का तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूँगा। और आपको कोई भी दिक्कत आती है तो लिंक इंस्टाग्राम का मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर के मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके कोई भी दिक्कत आती हो, कोई भी प्रॉब्लम आती होगी तो आप मुझसे वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो। चलिए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं Friction वाला topic.
So hello guys, welcome back to the my channel. जैसे कि आप लोगों को याद होगा कि पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था, उस पिछले वीडियो में आप लोगों को कुछ क्वेश्चन दिए थे करने के लिए। I hope कि आपने क्वेश्चन किया होगा और अपना आंसर भी मिला लिया होगा, ठीक है। तो अभी इस वीडियो में जो हम लोग बात करने वाले हैं वो बेसिकली हम लोग कुछ एक डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए आइए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, देख सकते हो कि यहाँ पे जो है ये एक ब्लॉक है, ठीक है। तो अभी तक जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं वो कोई सा भी एक ब्लॉक होता था, तो उस ब्लॉक पे हम लोग जो फोर्स अप्लाइड करते थे वो हॉरिजॉन्टल फोर्स होता था। बट अभी जो मैं बताऊंगा वो एक ऐसा क्वेश्चन बताऊंगा जिसमें कि आपका जो ब्लॉक होगा उस ब्लॉक पे हॉरिजॉन्टल फोर्स ना अप्लाइड होकर के फोर्स जो अप्लाइड होगा वो इंक्लाइंड में होगा। और इंक्लाइंड में फोर्स दो तरीके से अप्लाइड होते हैं। पहला एक फोर्स होता है कि अपना जो पुलिंग फोर्स हो सकता है या एक पुशिंग फोर्स होता है। तो ये देखिए इधर की तरफ क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पुल कर रहे हैं ना, तो ये पुलिंग फोर्स हो गया, ठीक है। अगर इसको अंदर की तरफ धक्का देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, पुशिंग फोर्स हो जाता है। तो अभी ये जो पी है यहाँ पे ये पुलिंग फोर्स है, ठीक है। तो पुलिंग फोर्स के केस में यदि हम लोग बात करेंगे तो पुलिंग केस के फोर्स में यदि हम लोग बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो मैक्सिमम पी कितना फोर्स अप्लाइड करे कि ये बॉडी मूवमेंट में आ जाए, तो ये जो फोर्स पी होता है वो होता है, ये होता है mu W cos theta plus mu sine theta, ठीक है। तो इस फार्मूला को आप अपना याद रख सकते हैं, ठीक है। इसको सिंपली ये फार्मूला कैसे मैंने लाया, इसको तोड़ के ला सकते हैं। तो तोड़ने का कहने का मतलब कि ये कोई आपका ये जो ब्लॉक है ना यहाँ पे, ये देखो ये जो आपके पास ये वाला ब्लॉक है, इस ब्लॉक को ही हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इस ब्लॉक को ही फिर वह डायग्राम में बनाए तो ये ब्लॉक बन सकता है। तो इस ब्लॉक पे दो फोर्स अप्लाइड हो रहे हैं। पहला फोर्स ये जो ये पी जो फोर्स वाला है, ये वाला फोर्स को हम लोग मतलब इंक्लाइंड मिशन में है तो इसको हम लोग तोड़ेंगे तो ये बोल सकते हैं कि ये थीटा से एंगल बना के इंक्लाइनेशन पे था, तो इसको थीटा को हम लोग तोड़ेंगे पी से तो ये क्या हो जाएगा, पी साइन थीटा हो जाएगा और ये पी सॉरी ये पी कॉस थीटा हो जाएगा और ये पी साइन थीटा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको मैंने पिछले पिछले वीडियो में जब शुरू से मेरे लेक्चर देखते होंगे तो आपको पता चलता होगा कि मैंने बोला था वहाँ पे जो पी फोर्स होता है वो जिसके साथ जो एंगल बनाता है उसके साथ कॉस थीटा आता है और जिसके साथ एंगल नहीं बनाता उसके साथ साइन थीटा आता है। तो देखिए पी इसके साथ एंगल बना रहा था इस वाले कंपोनेंट के साथ, तो इस वाले कंपोनेंट के साथ क्या हो जाएगा पी कॉस थीटा, और इस वाले के साथ नहीं बनाता पी साइन थीटा। अब इसको आप पी ये निकालने के लिए summation of F X equal to zero और summation of F Y equal to zero करिएगा और दोनों से आप पी का वैल्यू निकालिएगा तो पी का वैल्यू ये सिंपल निकल करके आता है, जिसको मैंने आपको डायरेक्टली बता दिया। डायरेक्टली मैंने इसलिए बताया क्योंकि आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएंगे वो ऑब्जेक्टिव बेसिस क्वेश्चन होते हैं, तो ऑब्जेक्टिव बेसिस क्वेश्चन को करने के लिए आपको डायरेक्ट शॉर्टकट ट्रिक याद रखना पड़ेगा, तो ये आपको डायरेक्ट याद रखना पड़ेगा, ठीक है। ये तो मैंने बताया जो पुशिंग के केस में बताया ये, ठीक है, पुलिंग के केस में। अब पुशिंग के केस में बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए पुशिंग के केस में मैंने आपको यहाँ पे समझा रखा है, कोई ब्लॉक होगा, पी फोर्स यहाँ पे यहाँ पे पुश किया जा रहा है इंक्लाइनेशन थीटा डिग्री पे, तो इसका पुलिंग पुशिंग जो फोर्स होगा वो म्यू डब्लू अपॉन का कॉस थीटा माइनस का म्यू साइन थीटा होता है। देखिए कुछ नहीं डिफरेंस है यहाँ पे, यहाँ पे जो केवल प्लस था और यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे माइनस कर दिया, यानी कि पिछले वाला केस में, यानी कि इस वाला केस में पुलिंग के केस में, पुलिंग के केस में केवल क्या करना हम लोग प्लस रखेंगे और पुशिंग के केस में हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे माइनस कर देंगे, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ आप अच्छा से समझ गए होंगे कि मैंने क्या बताना चाहा। अब इस पर एक न्यूमेरिकल लेते हैं जिससे कि ये चीज़ और आपका क्लियरफाई हो जाए और इस टाइप के क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाए तो आप अच्छा से बना सको। तो चलिए हम लोग एक न्यूमेरिकल के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। तो न्यूमेरिकल देखने से पहले एक थोड़ा सा आप लोग से एक कंसेप्ट आता है, उसको मैं यहाँ पे नोट के फॉर्म में आपको बता दूंगा, ये इंपॉर्टेंट भी होगा, आप लोग इसको ध्यान में रखना, ठीक है। देखिए कभी भी जो पुलिंग का केस होता है ना, पी जो पुलिंग का केस में होता था और पुशिंग केस में, तो कभी भी पुलिंग वाला जो फोर्स अप्लाइड करने के मूवमेंट के लिए आता है वो ज़्यादा होता है कभी पुशिंग की तुलना में, ठीक है। और उसके बाद से देखें कि pulling force will be minimum when inclination angle of force theta is equal to angle of friction, यानी कि मिनिमम होगा फोर्स पुलिंग का जब इंक्लाइनेशन थीटा जो होगा वो equal of angle of friction के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो ये छोटा सा एक नोट था जो आपको बताना था, बता दिया। अब इस पे एक क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं। तो आप सबसे पहले क्वेश्चन को यहाँ पे पॉज करके एक बार पढ़ लेना, ठीक है। क्वेश्चन पढ़ने के बाद से आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करना, ठीक है। तो I hope कि आपने वीडियो को पॉज किया होगा और सॉल्व करने की कोशिश किया होगा, ठीक है। चूँकि मैंने जो है इसके पहले आपको कंसेप्ट बता दिया था कि किस कंसेप्ट के के थ्रू इसको हम लोग बनाएंगे, ठीक है। अब चलिए इसको एक बार पढ़ने के बाद से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं।
तो एक बार मैं आपको पढ़ के यहाँ पे बता देना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा है कि a block of weight 200 newton rest on the rough horizontal surfaces, ठीक है, कि 200 का एक फोर्स होगा जो कि रफ सरफेस पे रखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे कह रहा है कि हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रखा हुआ है और जिसका magnitude of the force to be applied at the angle of the 30 degree, ठीक है, 30 डिग्री के इंक्लाइनेशन पे ये फोर्स अप्लाइड किया जा रहा है, ठीक है, in order to move the block on the surface assume, जो एज्यूम करना ये ये जो mu equal to point three का जीरो आपको क्या करना है, एज्यूम करना है, ठीक है। तो ये आई होप कि आपने क्वेश्चन को समझ लिया होगा। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन को समझ के, समझने से तो कुछ होता नहीं है, समझ के बनाना पड़ता है। तो इसको कैसे बनाएंगे इसके ऊपर हम बात करते हैं। तो यहाँ पे एक फ्री बॉडी डायग्राम मैं बनाऊंगा, ठीक है, इस फ्री बॉडी डायग्राम से हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले इसको हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बनाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बताया जा रहा है कि a block of the weight 200 rest on the rough surface, तो 200 का ये ब्लॉक होगा और ये रेस्ट है हॉरिजॉन्टल सरफेस पे, ठीक है। अब कह रहा है कि force be applied at an angle of the 30 degree horizontal in order to the move block on the surfaces, ठीक है, यानी कि 30 डिग्री पे एक फोर्स अप्लाइड किया जाता है जिससे कि ये मूवमेंट आ जाएगा इसमें। तो 30 डिग्री का इंक्लाइनेशन पे देखिए अब क्या करें, हॉरिजॉन्टल फोर्स अप्लाइड किया जा रहा है मूवमेंट के लिए, तो हॉरिजॉन्टल फोर्स 30 डिग्री के इंक्लाइनेशन पे किया जाता है, तो हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री के इंक्लाइनेशन पे ये वाला फोर्स मैंने मान लिया और ये अप्लाइड किया था तो मैंने अप्लाइड करके यहाँ पे बना दिया और ये जो होगा आपका 30 डिग्री का हो जाएगा, ठीक। अब देखिए इसके बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि 200 का ये ब्लॉक है, 30 डिग्री पे फोर्स पी अप्लाइड किया जाता है। अब कह रहा है कि the force applied at an angle of the 30 degree move to the block assume इतना। अब कह रहा है कि ब्लॉक का वेट जो है इतना दे दिया, अब ये पी फोर्स कितना अप्लाइड किया गया इस चीज़ को निकालना है। तो देखिए मेनली इस चीज़ को निकालने के लिए ही देखिए अभी ये किस वाले केस में है, आपको अच्छा से आप जब कॉन्सेप्ट समझिएगा तो आपको मज़ा आएगा इस क्वेश्चन को करने में। तो अभी जो है ये केस, ये किस कौन सा वाला केस में, तो ये जो है पुलिंग के केस में है, ठीक है। तो पुलिंग के केस में मैंने बताया था आपको पी इक्वल टू, मैं इधर क्यों लिख रहा हूँ, यहाँ पे पी इक्वल टू मैंने बताया था कि ये आपका होता है, देखिए आपको मैं फार्मूला भी दिखा देना चाहता हूँ एक बार, बताया था ना कि म्यू डब्लू और cos theta plus mu sine theta, तो इसी वाला फार्मूला का यूज करूँगा। तो इसी वाला फार्मूला को मैं यहाँ पे लिखता हूँ, म्यू डब्लू अपॉन क्या हो जाएगा आपके पास कॉस थीटा प्लस हो जाएगा और ये म्यू ये हो जाएगा आपका साइन थीटा, ठीक है। और इसमें जितना वैल्यू है इस वाले फार्मूला का मैंने यूज किया है, ठीक है। और इसमें जितना भी वैल्यू था उतना को मैं यहाँ पे रख देने वाला हूँ, आपका डायरेक्ट वैल्यू निकाल करके आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू रखते हैं, तो म्यू का वैल्यू आपको एज्यूम करने के लिए दे रखा था यहाँ पे पॉइंट थ्री जीरो और वेट, जो इसका वेट होगा, तो इसका वेट कितना दिया, टू हंड्रेड न्यूटन दिया है, तो टू हंड्रेड यहाँ पे डायरेक्टली मैं लिख देता हूँ। और उसके बाद से कॉस थीटा, तो कॉस तो कॉस रहेगा, थीटा का वैल्यू यहाँ पे कितना दिया, तीस डिग्री का इंक्लाइनेशन पे, तो यहाँ पे तीस डिग्री लिख दिया, प्लस म्यू, तो म्यू का वैल्यू दे रखा है जीरो पॉइंट थ्री और इंटू साइन थीटा, तो साइन तो साइन रहेगा ही, और थीटा यहाँ पे कितना है, तीस डिग्री है। अब इसको आप डायरेक्टली कैलकुलेटर में रख के कैलकुलेट कर सकते हो, तो वैल्यू आपका निकल करके आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं एक बार कैलकुलेट करके आप लोगों को बताता हूँ। तो देखिए तीन दूना का छः, यानी कि ये हो जाएगा सिक्स, और ये टू वन थ्री जीरो आ जाएगा, तो वन टू थ्री हो जाएगा। अब पॉइंट कितना के बाद आएगा, दो पॉइंट के बाद, यानी कि ये सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद से इसका जब कैलकुलेशन करिएगा तो आपको मिल जाएगा, मतलब मैं यहाँ पे कैलकुलेटर नहीं लेके बैठा हूँ, तो यहाँ पे आप कैलकुलेट इजीली कर सकते हो, आई होप, ठीक है। तो कैलकुलेट करके आप यहाँ पे आंसर फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो फाइनल आंसर कितना आता है आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बता देना। और एक और क्वेश्चन मैं लूँगा इसके बाद से अपने नेक्स्ट वीडियो में, एक और क्वेश्चन के थ्रू इसको और अच्छा से समझाऊंगा आपको, ठीक है। इसके बाद से और भी क्वेश्चन जो होंगे मैं आपको धीरे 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 करके सब बताते चला जाऊंगा। तो आज के लिए मैं इतना ही रखता हूँ और नेक्स्ट वीडियो में इस क्वेश्चन को भी मैं डील करूँगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।